साथियों, देश के इंफ्रासेक्टर की एक बहुत बड़ी दिक्कत हमेशां से ये रही थी कि नए प्रोजेक्स की गोश्णा तो हो जाती थी लेकिन इसके लिए पैसा कहां से आएगा इस पर बहुत ध्यान नहीं दिया जाता था इस वज़े से प्रोजेक्स बर्षों तक लटके रहते थे उनमें काम की रप्तार बहुत दिमी होती थी नाम मत्र का काम होता था हमारी सरकार ने नई परियोजना की शुरुवात करने के साथ ही उसके लिए आवश्यक दनराशी के इंतजाम पर भी उतना ही ध्यान दिया है और आधुनिक इंफास्ट्रक्चर पर जीतना आज देश में खर्च किया जा रहा है उतना पहले कभी नहीं किया गया अब नेशनल इंफास्ट्रक्चर पाइप्लाइन प्रजेक्ट के तहट सो लाख करोड रुपे से अधिक खर्च करने की भी तैयारी है मल्ती मोडल कनेक्टिविटी इंफास्ट्रक्चर मास्टर प्लान उस पर भी काम किया जा रहा है कोशिश यह है कि देश के इंफास्ट्रक्चर को बहतर बनाने के लिए पूरी दुनिया से निवेश को आकरशित किया जाए इन्फास्रक्चर और रियल एस्टेट पोजेस में इन्वेस्ट में विदेशी निवेस को आसान बनाने के लिए भी हर जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं